नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका daily current affairs में। दोस्तों आज की वीडियो है 20 December 2023 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर की। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की वीडियो का क्वेश्चन नंबर एक है, हाल ही में पुरुष वर्ग आईटीएफ विश्व चैंपियनशिप पुरस्कार 2023 किसे मिला है? ये आईटीएफ क्या है? International tennis federation. तो पुरुष वर्ग इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन विश्व चैंपियन पुरस्कार 2023 किसे मिला है? तो ये मिला है आर्यना सबालेंका और नोवाक जोकोविच। तो इन दोनों को ही मिला है आईटीएफ विश्व चैंपियन पुरस्कार 2023। तो सी ऑप्शन इसका सही जवाब है, ए और बी दोनों को ही मिला है। डिटेल जान लेते हैं। तो आईटीएफ क्या है? इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन। तो ये इसकी फुल फॉर्म है। नोवाक जोकोविच और आर्यना सबालेंका, इन दोनों को ही अंतर्राष्ट्रीय टेनिस महासंघ के 2023 के विश्व चैंपियनशिप पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। जो नोवाक जोकोविच है ये आठवीं बार आईटीएफ विश्व चैंपियन का पुरस्कार इन्होंने हासिल किया है। तो आठवीं बार इन्हें ये पुरस्कार मिला है। जो नोवाक जोकोविच है ये सर्बिया के हैं और जो सबालेंका है ये है बेलारूस के। क्वेश्चन नंबर टू है, विश्व बैंक की प्रवासन और विकास रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2023 में प्रवासियों से सर्वाधिक प्रेषण प्राप्त करने वाला देश कौन सा है? तो प्रवासियों से सर्वाधिक जो प्रेषण है, तो प्रेषण क्या होता है कि दो दूसरे देश से जो पैसा आता है, तो वह है भारत। तो ए ऑप्शन इसका सही जवाब है। तो भारत है सर्वाधिक प्रवासियों से सर्वाधिक प्रेषण प्राप्त करने वाला देश। ये रिपोर्ट किसकी है? विश्व बैंक की रिपोर्ट। तो प्रवासन और विकास रिपोर्ट जारी करता है विश्व बैंक, इस रिपोर्ट को जारी करता है। प्रवासियों में सर्वाधिक प्रेषण प्राप्त करने वाला देश कौन है? तो पहले स्थान पर है भारत और दूसरे स्थान पर है मैक्सिको। प्रेषण क्या चीज होती है? जब कोई व्यक्ति किसी दूसरे देश में कार्य करता है या वहां रह रहा होता है और व्यक्ति द्वारा अपने देश में जो पैसा भेजना होता है उसी को प्रेषण कहा जाता है। तो कुल मिला के दूसरे देश से किसी देश में पैसा आना ही क्या है? प्रेषण है। और प्रेषण का जो सबसे बड़ा स्रोत है वो है अमेरिका। और प्रेषण प्राप्त कौन करता है? तो पहले स्थान पर है भारत। तो भारत में सबसे ज्यादा पैसा आता है किसी बाहरी देश से। क्वेश्चन नंबर थ्री है, अंडर 19 एशिया कप 2023 की विजेता टीम कौन सी है? तो अंडर 19 एशिया कप 2023 की विजेता टीम है बांग्लादेश। तो बांग्लादेश अंडर 19 एशिया कप 2023 की विजेता है। तो Bangladesh team under 19 Asia cup का खिताब इन्होंने पहली बार जीता है और बांग्लादेश ने संयुक्त अरब अमीरात को हराया है। जो अंडर 19 कप एशिया जो 2023 है, इसका आयोजन कहाँ किया गया था? संयुक्त अरब अमीरात में, और ये इसका दसवां संस्करण था।
सबसे ज्यादा बार भारत ने जीता है अंडर 19 एशिया कप, और भारत ने जीता है 8 बार। और इस बार का किसने जीता है? बांग्लादेश ने, संयुक्त अरब अमीरात को हराकर। क्वेश्चन नंबर 4 है, हाल ही में भारतीय वायुसेना ने कौन सी स्वदेशी वायु रक्षा प्रणा-, रक्षा मिसाइल प्रणाली का सफल परीक्षण किया है? तो भारतीय वायुसेना ने समर, समर जो स्वदेशी वायु रक्षा मिसाइल प्रणाली है तो इसका सफल परीक्षण किया है। ये ऑप्शन इसका सही जवाब है। डिटेल जान लेते हैं। जो समर है इसकी फुल फॉर्म है surface to air missile assured retaliation, तो ये इसकी फुल फॉर्म है। भारतीय वायुसेना ने युद्धाभ्यास अस्त्र शक्ति 2023 के दौरान Samar air defence missile system का सफल परीक्षण किया है। क्वेश्चन नंबर 5 है, खेलो इंडिया पैरा गेम्स के पहले संस्करण की पदक तालिका में पहला स्थान किसे मिला है? जो खेलो इंडिया पैरा गेम्स हुआ है तो इसका पहला संस्करण हुआ था और इसमें पहला स्थान पर है हरियाणा, तो हरियाणा है प्रथम स्थान पर। तो पहला स्थान हरियाणा, 40 स्वर्ण पदक और कुल 105 पदक हरियाणा ने अपने नाम किए हैं। दूसरे स्थान पर उत्तर प्रदेश है और तीसरे स्थान पर है तमिलनाडु। जो खेलो इंडिया पैरा गेम्स है इसका पहला संस्करण राजधानी दिल्ली में आयोजित किया गया था और इस गेम का शुभंकर था उज्ज्वला। उज्ज्वला एक गौरैया का नाम है। तो जो खेलो इंडिया गेम्स है इसका शुभंकर एक चिड़िया का नाम उज्ज्वला था। क्वेश्चन नंबर 6 है, International Institute for the Unification of Private Law की गवर्निंग काउंसिल में चुनी जाने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? तो पहली भारतीय महिला है इसमें उमा शेखर। तो उमा शेखर है पहली भारतीय महिला International Institute for the Unification of Private Law की गवर्निंग काउंसिल में चुनी जाने वाली। तो दिसंबर 2023 में भारतीय उमा शेखर को International Institute for the Unification of Private Law की गवर्निंग काउंसिल के लिए चुना गया है और उमा शेखर इस संगठन की गवर्निंग काउंसिल में चुनी जाने वाली पहली भारतीय महिला है। इसमें टोटल 65 देश शामिल है और इसका मुख्यालय कहाँ है? इटली, रोम में इसका मुख्यालय है। क्वेश्चन नंबर 7 है, केंद्र सरकार की लीड्स 2023 रिपोर्ट में अचीवर्स श्रेणी में किस केंद्र शासित प्रदेश को शीर्ष स्थान मिला है? तो किस केंद्र शासित प्रदेश को शीर्ष स्थान मिला है लीड्स 2023 रिपोर्ट में? केंद्र सरकार की है लीड्स 2023 रिपोर्ट, तो अचीवर श्रेणी में तो शीर्ष स्थान मिला है दिल्ली और चंडीगढ़ को। तो ए और बी दोनों है, तो डी ऑप्शन इसका सही जवाब हो जाएगा, ए और बी दोनों, दिल्ली और चंडीगढ़ को यहाँ पर शीर्ष स्थान मिला है। तो लीड्स क्या है? Logistics is across different states. Question number eight है, उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य में कितने साइबर अपराध पुलिस स्टेशन खोलने को मंजूरी दी है? तो उत्तर प्रदेश सरकार ने सत्तावन, फिफ्टी सेवन, तो सत्तावन साइबर अपराध पुलिस स्टेशन खोलने को मंजूरी दी है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, वायुसेना द्वारा आयोजित अभ्यास अस्त्र शक्ति 2023, तो अस्त्र शक्ति 2023 का आयोजन किस राज्य में किया गया है? तो वायुसेना द्वारा जो आयोजित अभ्यास है अस्त्र शक्ति 2023, तो इसका आयोजन आंध्र प्रदेश, तो आंध्र प्रदेश में किया गया है। तो सी ऑप्शन इसका सही जवाब है। क्वेश्चन नंबर दस है, हाल ही में किसने विजय हजारे ट्रॉफी का खिताब जीता है? तो विजय हजारे ट्रॉफी का खिताब हरियाणा द्वारा, तो हरियाणा राज्य ने विजय हजारे ट्रॉफी का खिताब जीता है। तो हरियाणा की टीम ने विजय हजारे ट्रॉफी 2023 का खिताब जीत लिया है और उपविजेता बनी है राजस्थान। विजय हजारे ट्रॉफी है, इसे रणजी वनडे ट्रॉफी के नाम से भी जाना जाता है और ये किसने जीती है? हरियाणा की टीम ने। दोस्तों ये हो गए आज 20 दिसंबर 2023 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर। ये सभी नोट्स आपको मिल जाएंगे हमारे वेबसाइट में, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा, या आप डायरेक्ट गूगल पर भी सर्च कर सकते हैं JARDHARI CLASSES dot com, वहां पर daily current affairs के सभी नोट्स आपको देखने को मिल जाएंगे। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।